दोस्तों, आप देख रहे हो TechnicalProkash यूट्यूब चैनल और मैं हूं प्रकाश दुर्लभ, आपका दोस्त। आज इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं, अगर आपके पास एक ब्लॉगर की वेबसाइट है और उसमें आप बहुत दिनों से मेहनत कर रहे हो, मेहनत करके बहुत सारे आर्टिकल तो लिख चुके हो, पर आपका आर्टिकल गूगल पर इंडेक्स नहीं हो रहा है, इसका कारण क्या है और दोस्तों इसके सॉल्यूशन भी क्या है। देखिए दोस्तों, इसका कारण तो एक है, आपके पास शायद एसईओ फ्रेंडली मेटा टैग नहीं है। तो अगर आपके पास एसईओ फ्रेंडली मेटा टैग नहीं है तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो एसईओ फ्रेंडली मेटा टैग क्या होता है, तो दोस्तों देखिए, अगर आपके वेबसाइट का जो डिस्क्रिप्शन आप लिखते हो और आपके वेबसाइट का जो कीवर्ड है, यानी आपके वेबसाइट का जो नीश है, जो कहाँ से आप कौन सी टॉपिक पे आर्टिकल लिख रहे हो और कौन सी टॉपिक का वेबसाइट आपके पास है, तो दोस्तों अगर गूगल के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए तो दोस्तों क्या होगा, गूगल के पास जब भी इस टॉपिक को सर्च करने वाला कॉलर्स आएगा उसको डायरेक्टली आपके वेबसाइट पे भेजेगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, कहाँ से आप एसईओ फ्रेंडली मेटा टैग ले जनरेट कर सकते हो, पूरा चीज़ आज इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को नए देख रहे हो, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिए ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियो आपके पास तुरंत पहुँच जाए। तो दोस्तों अगर आप वीडियो को पूरा देखोगे, पसंद आएगा तो दोस्तों एक कमेंट जरूर करना। तो चलिए चलते हैं मेरे डेस्कटॉप के स्क्रीन पर और आपको दिखा देते हैं कैसे आप SEO friendly meta tag generate कर सकते हो।
तो दोस्तों अगर आप एक नए ब्लॉगर हो तो दोस्तों आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मेरे इस चैनल में ब्लॉगिंग रिलेटेड बहुत सारे वीडियो हर रोज अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों इस चैनल में बहुत सारे वीडियो, जैसे कि दोस्तों एडसेंस का अप्रूवल पाने के लिए आपको कौन सी थीम को ज़रूरत होगी और एडसेंस अप्रूवल पाने के लिए आपको कौन सी ऐसी चीज़ सेटिंग करनी होगी। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको इस ऐसी चीज़ दिखाऊंगा जिसके कारण दोस्तों आप जो भी आर्टिकल लिखोगे वो गूगल पर टॉप रैंक करेगा। तो दोस्तों देखिए, मैं एक एसईओ फ्रेंडली मेटा टैग मेरे वेबसाइट पे यूज़ किया है और उसको लगाने के बाद मेरे वेबसाइट देखिए दोस्तों लाइव दिखा रहा हूँ अभी। गूगल पर जाने के बाद उसको जब भी मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा मेरे वेबसाइट, और अभी अभी मैंने एक आर्टिकल वहाँ पे लिखा हुआ हूँ, तो अभी आप देख ही सकते हो यहाँ पे मेरा वेबसाइट में चार और पाँच आर्टिकल लिखा था, पर वो चार पाँच आर्टिकल यहाँ पे शो हो रहा है। तो देखिए पहले तो मेरा इस वेबसाइट का नाम देखिए, होम पेज यहाँ पे है और यहाँ पे देख रहे हो जो आर्टिकल पाँच दिन पहले मैंने यहाँ पे लिखा था, तो यहाँ पे देख सकते हो पाँच दिन है। और उसके बाद देखिए कुछ देर पहले मैंने एक आर्टिकल यहाँ पे पब्लिश की थी, तो वो आर्टिकल यहाँ पे शो हो रहा है। दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा है, एक आवर आएगा, यानी वन आवर एक घंटा पहले मैं इस आर्टिकल को यहाँ पर लिखा था, तो वो भी यहाँ पे शो हो रहा है। तो दोस्तों देखिए ना कितना तुरंत मैं यहाँ पे आर्टिकल लिखता हूँ और वो आर्टिकल इंडेक्स हो रहा है। तो दोस्तों ऐसा करने के लिए आपको क्या करना होगा, पूरा चीज़ इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा और एक एसईओ फ्रेंडली आपको मेटा टैग दे दूंगा जो आपके वेबसाइट की रिलेटेड होगा। तो दोस्तों उसको आप कैसे चेंज करोगे, कैसे कस्टमाइज करोगे, पूरा चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे पाँच छः आर्टिकल मैंने यहाँ पे लिखा था, वो पाँच छः आर्टिकल ही यहाँ पे रैंक हो गया है। तो दोस्तों अभी मुझे क्या करना है, अभी मैं आपको मेरा डैशबोर्ड दिखा देता हूँ।
तो ये रहा मेरा ब्लॉगर का डैशबोर्ड, अभी आप ये डैशबोर्ड देख सकते हो। तो ये रहा मेरा ब्लॉगर का डैशबोर्ड, ठीक है दोस्तों। ये डैशबोर्ड में मैं कितना आर्टिकल लिखा हूँ देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः से आठ यहाँ पे आर्टिकल है, पर सभी आर्टिकल यहाँ पे रैंक हो रहा है, ठीक है। और, और दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, मैं एक कोड आपको प्रोवाइड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन लिंक से आप ले सकते हो। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये वाला जो कोड है पूरा का पूरा पूरा आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ से यहाँ तक पूरा का पूरा आपको यहाँ पे ये कोड को कॉपी कर लेना है। लेने के बाद आपको जो काम करना है, आपका ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर आपको जाना होगा और यहाँ पे आपको थीम्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा। थीम्स का ऑप्शन में क्लिक करते ही आपके सामने थीम कस्टमाइज का ऑप्शन है, उसके बाद एक एरो, उसमें आपको क्लिक करते ही एडिट एचटीएमएल मिल जाएगा। तो एडिट एचटीएमएल में जाने के बाद आपको यहाँ पे हेडर टैग चूज करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो हेडर टैग के बाद यानी हेड के बाद जो है जो पूरा का पूरा एक कोड मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पब्लिश करके रखा हुआ हूँ और उसके जगह मुझे उस कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो देखिए इस कोड में बस आपको दो काम करना है, वो दो काम क्या है यहाँ पे आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। इसमें दोस्तों दो तीन चीज करना है आपको। आपका ब्लॉगर का जो डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन यहाँ पे डालना होगा। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है योर डिस्क्रिप्शन, तो मैं यहाँ पे योर डिस्क्रिप्शन लिख के यहाँ पे रख दिखा हूँ। तो आपको क्या करना है, सिंपल आपका ब्लॉगर पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पे आपका जो सेटिंग है, सेटिंग पे चले जाओगे। सेटिंग में चले जाने के बाद यहाँ पे जो भी डिस्क्रिप्शन आप लिखे हो, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जो भी आप लिखे हो वो डिस्क्रिप्शन को आपको यहाँ से पूरा कॉपी करना है। तो दोस्तों यहाँ से मैं सिलेक्ट ऑल करके पूरा का पूरा कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी कर देने के बाद अभी इसको छोड़ दूंगा। देने के बाद वहाँ पर जाऊँगा। जाने के बाद यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन के जगह मुझे डिस्क्रिप्शन डाल देना होगा। अभी डिस्क्रिप्शन डाल दिया और डिस्क्रिप्शन के ठीक नीचे यहाँ पे आपको मिल जाएगा कीवर्ड का एक ऑप्शन, your, your keyword. तो कीवर्ड के लिए क्या करना होगा आपको, फिर आपको सेटिंग पर जाना होगा। जाने के बाद थोड़ा यहाँ पे स्क्रॉल करना होगा। स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पे अपना जो ब्लॉग रिलेटेड कीवर्ड यहाँ पे डाले हुए हो वो कीवर्ड को आपका ओपन करना होगा, यानी कॉपी करना होगा। यहाँ पे सर्च डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा आपको। सर्च डिस्क्रिप्शन में आओगे मेटा टैग में, इसको कॉपी करो दोस्तों। कॉपी करने के बाद इसको यहाँ पे छोड़ दीजिए। अभी मुझे यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पे योर कीवर्ड्स लिख के जो है इसमें उसको पेस्ट कर देना होगा। तो अभी पेस्ट तो हो गया है, अभी इसको पूरा का पूरा आपको कॉपी कर लेना है। ऐसे करके पूरा का पूरा आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपका ब्लॉगर के थीम सेक्शन में जाने के बाद हेड का अंदर, हेड के बाहर जो है उसमें आपको उसको पेस्ट करके सेव कर देना है।
तो अभी मैंने इसको सेव कर दिया हो। सेव कर देने के बाद एक से दो सेकेंड आपको टाइम लग सकता है, आप ज़रा यहाँ पे रुकिएगा। तो अभी मुझे इसको बैक कर देना है। तो ऐसे करके आप, आप कोई भी आर्टिकल लिखोगे वो गूगल पर एकदम टॉप रैंक पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल, और इस जगह पे आपको वो कोड पूरा का पूरा मिल जाएगा। तो आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो उस कोड को या डाउनलोड भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप यहाँ से लेके उसको देख सकते हो। और यहाँ पे देखिए मेरा जो आर्टिकल लिखा था अभी, वो आर्टिकल अभी देखिए एक आवर का पहले था, यहाँ पे तो तेईस आवर पहले था, यानी चौबीस एक, एक दिन पहले, और यहाँ पे दो दिन पहले, और जो भी मैंने यहाँ पे लिखा है सब का सब यहाँ पे पूरा का पूरा रैंक हो रहा है। तो दोस्तों ऐसे करके आप भी आपका कुछ गूगल से ऑर्गेनिक ट्रैफिक पा सकते हो और इस यहाँ पे आप अर्निंग भी कर सकते हो इस कोड की वजह से। तो दोस्तों अगर आप नए हो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा दोस्तों। Thank you, आज के लिए इतना ही। फिलहाल मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ दो दिन पहले।